आप property लेने जा रहे हैं रुकिए रुकिए जरा रुकिए पहले आप project का review देख लीजिए कौन सा project आपके लिए best है उसके बाद आप उस location का भी review देख लीजिए जिस location में आप लेने जा रहे हैं project को उसके बाद अब आप देख लीजिए कौन सा builder आपके लिए best है यह सब यूटूब चैनल पर नमस्कार दोस्तों आज हम रिवीव करने वाले हैं M3M ग्रूप पर नौइडा में जो इन्होंने प्लाट लिया था उसके अगेंस्ट ग्रेटर नौइडा अथावर्टी के CEO ने एक इल्जाम लगाया है कि इन्होंने 200 करोड रुपए का चूना लगा दिया M3M बिल्डर ने ग्रेटर नौइडा अथावर्टी को तो इसमें कितनी सतेता है इसके बारे में जानते हैं दोस्तों तो सुरुवात करते हैं वीडियो का M3M बिल्डर जो की गुरगाओं में बहुत बड़े अच्छे बिल्डर हैं और बहुत ही अच्छे अच्छे प्रजेक्ट डिलेवर भी कर चुगे हैं 2022 में इन्हों नोयडा के रियल एस्टेट मार्केट में एंटरी की और तीन लैंड पार्सल खरीदे जिसमें से एक लैंड इंडिया बोल से ऑक्षन में खरीदी सेक्टर 128 नोयडा में टोटल लैंड एरिया है 73 एकड का अब इस लैंड की क्या कहानी है ये मैं आपको बताता हूँ ये जमीन यमुना एक्ष्प्रेस बेब बनाने के लिए यमुना अथारिटी ने उत्तर प्रदेश सरकार और जेपी बिल्डर के बीच में जो करार किया गया उसके अकॉर्डिंग लैंड फॉर डेवलेप्मेंट के अकॉर्डिंग ये जमीन जेपी गुरुप को दी गई कि इन्फॉर्मेशन यमुना अथारिटी को है कदम गुरुप सिप्रा गुरुप की ही कंपनी नया मोड आया तब जब कदम गुरुप ने इस लैंड को मौर्गेज करके लोन ले लिया इंडिया बोल से या हम ये कहें कि सिप्रा गुरुप ने अपने इस लैंड को करने का right रखता है इंडिया बोल्स ने इस अधिकार का प्रयोग कर के इस land को sale कर दिया ये है पूरी कहानी जो news paper में आ रही है अब आखिर यमना authority को क्यों ही problem अब हम इस के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों यमना authority का कहना है कि ये एक fraud डियल की गई है authority से छुपा कर इसमें authority को tm charge के रूप में एक बड़ा amount मिलता जो नहीं मिला यमुना authority 200 करोड claim कर रही है कि 200 करोड tm charge का authority को m3m group ने चूना लगा दिया authority का ये भी कहना है कि बिना rara number आए और layout pass कराए m3m group ने project sale करना शुरू कर दिया और साथ में एक तरह तरह ते इनका कहने ये भी है कि क्यों अभी तो जमीन ही उनके नाम में नहीं है तब भी इन्हों ने project sale करना शुरू कर दिया और नक्सा इसके लिए यमुना authority के CEO ने नौइडा authority के लिए एक पत्र लिखाया उसमें कहा है कि नक्सा पास इस project के ना करें ये तो ही यमुना authority की बात अब हम बात करते हैं कदम गुरूप या सिप्रा गुरूप को क्या समस्या है कदम गुरूप अब बात करते हैं सही और गलत की आखिर इस news के पीछे सत्य क्या चुपाया जा रहा है सबसे पहले बात करते हैं यमुना authority की यमुना authority की according TM नहीं कराया गया जिसकी बज़े से authority को 200 करोड रुपे का घाटा हुआ तो अगर यह सच है तो बिना TM के तो सब lease deed भी नहीं होती है तो सरकार का तो इसका तीन गुना loss हुआ होगा स्टेम चोरी का जो की 500 से 600 करोड रुपे होगा तो इस मामले में सरकार का कोई objection नहीं आया आखिर क्यों और वो भी इस news के बाद भी greater noida पूरा lease hold है यहाँ sale purchase में TM कराना पड़ता है बट नाम change हो तब लेकिन पूरी कहानी में एक बात open नहीं की है वो है company के director change हो गए कदम गुरुप company में ownership change हो गई signing authority change हो गई land आज भी कदम गुरुप के नाम पर ही होगी papers में अगर land कदम गुरुप के नाम से ही है तो फिर TM की जरुपती नहीं रहेगी ना ही उसकी ownership change होई actual में सिर्फ company की ownership change होई है इसलिए TM की जरुपती नहीं है और ना ही sub-lease deed की जरुपत है तो ना TM charge की चोरी होई और ना ही stamp duty की ये सिर्फ M3M की speed को कम करने की suggestion और कुछ भी नहीं है एक बात सच है authority के CEO अरण भीर सिंग ने कहा की प्रादिकरन को change in constitution और change in shareholding की सूचना प्रादिकरन को नहीं दी गई ये M3M group की गलती है उनको authority को information देनी चाहिए थी इस गलती का जुर्माना और shareholding के charges की condition में जो भी charges बनते हैं authority को देने के वो M3M group को देने चाहिए और बिन late charges authority को जमा कर देना चाहिए अब बात करते हैं कि बिना रेरा approval के project sale करने की M3M group ने Noida की market में entry की है तो M3M group सिर्फ अपनी marketing और promotion कर रहा है और ये भी possible है कि sale भी कर रहा हो परन्तु openly sale नहीं कर सकते हैं बिना project के नाम के branding और promotion किया जा सकता है ये legal है और authenticate भी है इसमें कोई भी धोकाधड़ी नहीं है तो ये भी बे बुन्यादी बाते हैं हाँ अगर sale कर रहे हैं ये थाबित हो जाता है तो illegal काम कर रहे हैं लेकिन ये चीज़ें अंदर में सब होती है legal और illegal अब इतमें कितनी सत्यता है ये तो ये दोनों ही जान सकते है authority या फिर खुद M3M group अब बात करते हैं Sipra group की कि इनोंने FIR क्यों की है M3M और India Bulls पर एक land Sipra ने India Bulls को mortgage के लिए दी terms and condition भी होंगी उनके according India Bulls ने उस land को sale कर दिया तो India Bulls की क्या कमी है और M3M group ने पैसे दिये और जमील खरीद ली तो उसमें क्या crime कर दिया M3M group ने जिसके लिए FIR की जा रही है Sipra group की तरब से और इसके बाद जमीन नौइडा में है सबसे बड़ी बात जो है वो ये कि जमीन नौइडा में है और FIR इंद्रापरम में की जा रही है NS24 पर अगर इंद्रापरम से गाजियाबाद जाते हुए अगर हिंडन के पुल पर अगर कोई बारदात हो जाती है चाहे एक्सिडेंट ही क्यों ना हो तो नौइडा पुलिस कहती है FIR गाजियाबाद में होगी और गाजियाबाद पुलिस कहती है FIR नौइडा में होगी चाहे बहाँ पर पेसेंट मर रहा हो जिसके चोट लगी है या कोई और समस्या में आदमी परिषानी में जूज रहा हो वहाँ FIR कौन से थाने में होगी वो यह दोना पुलिश डिसाइड करती है और यहाँ पर जमीन पर कपजा और गाजियावाद में FIR दज की जाती है आकर क्यों कि क्या कहो कहना साइड ओपनली ठीक नहीं है सबी तथ्यों को देखकर यह लगता है कि जवर जफ्ती N3M ग्रोंप पर किसी मोटिफ के तहज जो की छुपा हुआ है यह सारी कारवाई की जा रही है सब बनावटी है और कुछ भी नहीं है इसके अलावा तथ्य में कुछ भी नहीं है दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना और कमेंट्स करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी यह information आपको कैसी लगी और ऐसी informative वीडियो दे कारी को देख सके और समाझ सके थैंक यू थैंक यू वेरी मुच पर वाचिंग मैं वीडियो